सुपर पावर यानि स्पाइडर मैन, सुपर मैन या एक्स मैन लेकिन क्या आप चानते हैं हाईली डाइवर्सिफाइड इदुनिया में ऐसा भी कुछ विचितर जीव है जिनके अधूत शमता आपको हैरान कर सकते हैं आप देख रहे हैं BWB आज हम लोग मिलेंगे ऐसा ही पाच एनिमल से जिनको देखके आप भी एक बार जरूर सोचिएगा कि कुद्रति करिस्मा इंसानी सोच से कही गुना बहतर है दोस्तों बने रहे अंतक और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल ऐसा ही वीडियो देखने के लिए तो चलिए शुरू करते है लीस्ट के नामबर फाइब में है कैमेलियन बेहद ही निपून शिकारी है ये डाली और पत्तों के बीच में ऐसे छुपे हुए रहते है कि शिकार को भनक तक नहीं लगता है कच्छुआ चाल में बढ़ते हुए देख के कौन अंदजा लगाएगा कि ये अपना जीव से मारने वाले है पिजली सात्य जपटा और निगल लेते है शिकार को आपकी पलक जपटने से पहले ये अपना आँख को 360 डिग्री एंगल में कैमेरा जैसा घूमा सकता है इसके जीव के आकार इसके अपने शरीर के हिसाब से लगबग दो गुना ज्यादा लंबा होता है और तो और ये अपने बैक्ग्राउंड के हिसाब से अपने शरीर के रंग भी बदल सकते है क्या है ना चमतकार नमबर फोर में है हैं हैमर हेड़िड शार्क शरीर के आगे के हिस्से में रहता है हतुरा यानी हैमर के शेप सर जो एक मेटल डिटेक्टर प्लेट जैसा काम करते है बेहदी संबेदन सील कुछ रिसेप्टर सेंसर के जरीए हमर हेड़ पता लगा सकते है आर्थ के मैगनेटिक फिल्ड तथा समंदर के नीचे छुपा हुआ शिकार की हमर हेड़ के चंगुल से बचना बेहदी मुश्किल हो जाता है इसके शिकार के लिए कहीं भी चुपो बचना की सकते है नमबर थ्री 320 किलोमेटर पर अवार स्पीड से उरने वाला गॉल्डेन इगल की आईसाइट कोई टेलिसकोप से कम नहीं है सारे तीन किलोमेटर दूरी से बेहद सैटिक निशाना लगा के जमीन पे चलने वाला खरगोश को दवोश लेने का समता रखते है ये शिकार को भनक लगते लगते शिकारी कर देते है हामला नमबर दो में है एक बहर उपी हम बात कर रहे हैं मिमिक अक्टोपास के बारे में शिकार को पकरना और शिकारिस्ति बचना दोनों विद्या में माहीर है ये कभी पत्थर तो कभी स्कॉर्पियन फीश तो कभी जहरीला हाइड्रो फीश साब को नकल कर रहे है ये रंग बदलने में माहीर ये कलाकार पत्थर के रंग से घुल मिल जाते है खत्रों से अंजान शिकार अक्टोपास के हिलते हुए साइफन को खाना समझ के जैसे ही नजदीक पहुँचते है साकार से भरा हुआ आठ मस्कुलर अर्म लपेट लेते है बेचारा शिकार को चिंगम के चंगुल से बचना मुश्किली नहीं नामूमकिन है और बात रहा शिकारी को चक्मा देने का शिकारी के आखों में जहरीला इंग जोक के धा हो जाते है ये इसको कहते है आखों में धूल जोकना कहते है कुद्रत की करिश्मा हो तो अंधा भी देख सकता है नंबर वन में है ऐसा एक जीव जिसको देखने के लिए आँख की जुरूत नहीं है बैट्स प्रोड्यूस कर सकते है अल्ट्रा सुनिक यानी 20 किलो हार्ट से अधिक फ्रिक्वेंसी वाला साउंड अपना बायो सुनर सिस्टेम से इस प्रोसेस को कहा जाता है इको लोकेशन बायो सुनर से एमिट करते रहते है अल्ट्रा साउंड बैट्स ने कोई सर्फेस से टकराने के बाद यह वापस आ जाते है बैट्स के रडर जैसे कानों में फिर साउंड ओफ को दिमाग कॉन्वर्ट कर देते है इमेज में यही तरी साउंड सिकार को बिल्कुल सुना ही नहीं देता है ना तो हम लोग इसे सुन सकते हैं लेकिन एक अंधा बैट्स भी अल्ट्रा सुनिक साउंड यूज करके यानि की इको लोकेशन प्रसेस यूज करके अपने दिमाग के अंदर कोई सर्फेस या अपना सिकार का इमेज अप